असलाव अलेकुम। व्रीबन होप एव्रीबन इस दूइंग रेट। आज जो है हम लोग अपना जो सीरीज है वाट श्प्ला इन्वेस्ट अटर मेनेजमेंट के लेक्शेज को इसमें हमारा लेक्शेर नमबर एट है। सेवन में हम लोग उने कोगलेशन, सेडिमेंटेशन और फ्लोकलेशन को डिटेल में डिसकस किया था और अभी हम एक प्रोब्लम सॉल्ब कर लेंगे, एक्जामपल प्रोब्लम जिसको सॉल्ब करने के बाद आपको प्रेक्टिकल अप्लिकेशन की समझ आएगी और कोगलेटर सेडिमेंटेशन तेंक या फ्लोकलेशन तेंक की डिजाइनिंग का अंदाज़ा हो जाएगा, तो इसमें इंपोर्टन चीज यह है कि हमेशा आप कोई भी प्रोब्लम सॉल्ब करने से पहले, कोई भी नुमेरिकल सॉल्ब करने से पहले, उसके स्टेटमेंट को वह स पढ़ ले, एक दफ स्टेटमेंट समझ आ जाएगी, उसके बाद सॉल्बूशन एजी रहता है, आप स्टेटमेंट प्रोपर तरिटर से नहीं पढ़ेंगे, समझेंगे नहीं तो फिर नुमेरिकल को सॉल्ब करने में डिफिकल्टी आती है, इसके अंदर आप चीजे देख अब जो ऊस्ट receive트를 treatment plants प्लांट होता है, जैसे के मुझा होता है, इसके size हमें गीवन है है, जो first हमें गीवन है cobulator जो क हम बोलते हैं rapid mixing chamber भी बोलते हैं उसका volume हमें गिवन है 855 cubic feet और flocculation tank का हमें volume नहीं गिवन है इसके dimensions हमें ही गिवन है सही हो गया उपर वाले में direct हमें volume गिवन था इसमें dimensions गिवन है 150 feet wide होगा flocculation tank 58 feet long होगा और 14.5 feet इसका liquid depth होगा flocculation tank के अंदर जो liquid महुझ होगा उसका depth segmentation tank के बिसी तरह में dimensions गिवन है 140 feet wide होगा 280 feet long होगा और 17 feet depth होगी and next thing thing which is given to us is length of effluent wire along the four channels and the end of tank is 1260 feet यह चार हमारे channels है वो यहां से लेके और आपके tank के end तक इसका length हमें given है इसको हम LW कहते है जो कि 1260 feet गिवन है यह सारे चीज़े हमें given हैं तो हमने calculate क्या करना है major parameters used in sizing these units इसका क्या मतलब है जो हमें यह तीन units हमें given हैं इसके हम लोग उने parameters निकाल रहे हैं ठीक हो गया parameters का मतलब हम आगे step by step solve करेंगे तो पता चल जाएगा जैसे हमें जो कोगलेटर है या rapid mixing chamber है उसके अंदर हम retention time निकालते हैं वो इसका parameter है flow creation tank में retention time भी निकालते हैं horizontal velocity भी निकालते हैं फिर sedimentation tank में हम लोग retention time हो गया आपका horizontal velocity हो गया design flow हो गया यह सारी चीज़े हम लोग निकालते हैं हो गया तो इसके अलग अलग अपने अपने parameters हैं step by step सबको निकालेंगे और यह निकालने के लिए हमें एक और चीज़ गिवन है design flow हमें जिवन है 40 mgd mgd stands for million gallons per day राइट तो इनको हमने compare करने standards के साथ standards के क्या मतलब हम आगे समझेंगे हर जो unit है जैसे कोग्लेटर उस के अलक स्टेंडर्स है लोकलेशन टेंग के अलक स्टेंडर्स है और स्टेमेंटेशन टेंग के अलक स्टेंडर्स हैं उन standards को follow करना चाहिए design को so let's start with the solution कोई भी numerical solve करने से पहले सबसे पहला important चीज़ होता है कि आप given data लिखें flow collation tank का हमें size given था, sedimentation tank का size हमें given था, length of effluent wire along four channels to the end of the tank हमें था 1260 feet और हमें last में quantity of design flow given था जिसको क्यों से शुकर थे 440 million gallons per day जिसको हम जब feet cube per minute में convert करते हैं तो 3710 feet cube per minute आ जाता है तो यह हमें given था, अब हमने find क्या करना है, major parameters हमने find करनी है कौन से units की, coagulator की, Fermentation tank की और flow collation tank की, इन तीं की हमने major parameters find करनी है था, हम coagulator को पहले find करेंगे, फिर second, measurementation tank, then flow collation so let's start with the coagulator, अब coagulator या फिर rapid mixing basin का जो design है उसमें जो condition हमें satisfy करवाना पड़ता है वो है, जो हमें standard ने बताया है कि हमें हम जो retention time निकालेंगे, उसमें जो time आएगा, it should be less than 30 seconds या फिर दूसरे अलफाज में यह कि उस cancer 10 to 30 seconds के बीच में आना चाहिए हम solve करके देखते हैं, तो detention time जो है वो निकालने के नहीं हमारे पस formula होता है volume divided by design flow, V divided by Q, तो volume हमें क्या गिवान है? coagulator का volume हमें गिवान है, Q भी हमारे पास है, design flow भी पीछ हमने data में लिखा coagulator का volume हमें, 855 cubic feet गिवान है, और Q हमें कितना गिवान है, design flow 40 million gallons per day इसको convert करने पर 3710 आया है, इसको in values को हम put करेंगे formula में, at 55 divided by 3710 तो हमारे पस आएगा 0.23 minutes, right? अब हमने compare condition में जो करना है, उसमें seconds है, तो इसको seconds में convert करेंगे, multiply by 60 कर दें, तो आपका answer आजाएगा 13.83 seconds, तो hence 13.83 seconds is less than 30 seconds, या it lies between 10 and 30 seconds, तो इसका मतलब है हमारा condition, okay, satisfy हो गया, coagulator is done, हमारा next step किया है, coagulator का हो गया, तो हमने sedimentation tank और flocculation tank करना, तो second हमारा होगा flocculation tank design, इस design criteria में हमें 2 parameters find करनी है, 2, right, पिछले में हमने 1 किया था, जो कि detention time था, इसमें 2 हमने find करनी है, इसमें detention time भी आपने find करनी है, और horizontal velocity भी, ठीक हो गया, तो इसमें conditions किया है, detention time हमारा 30 minutes से लिसाना चाहिए, minutes से, right, it's not second, it's minutes, और horizontal velocity आपका 1.5 feet per minute से greater आना चाहिए, तो let's solve it, detention time भी हम निकालते हैं, आप पांकियों जैसे पिछले में हमने use के formula, अब इसमें जो V है, हमने volume flocculation tank का लेना है, क्योंकि हम इसके रिए sort करना है, flocculation tank का volume निकालने के लिए, क्योंकि हम वाल्यूमत हमें direct given नहीं है, लेकिन हमें dimensions given है, flocculation tank के, 140 by 48 by 14.5, इनको हम multiply करेंगे, तो हमारे पास volume आजाएगा, इसको हम divide करने, Q से Q हमें already given है, 3710, जब हम इसको divide करते हैं, तो हमारे पास 27.35 minutes आते हैं, so condition 1 satisfy हो रहा है, right, क्योंकि 27.35 minutes is less than 30 minutes, so condition 1 satisfy हो गया, condition 2 हमने check करने, condition 2, horizontal velocity निकालने के लिए, हमारे पास formula Q divided by cross sectional area, क्यों को गया, Q हमारा flow है, अब flow इस side से आपका हो रहा है, तो flow Q तो हमारे पास पहले से मौजूद है, 3710, पूट कर ले, divide by, आप cross sectional area कौन सा area होगा, वह area जहां पर जिस surface के उपर, यह side है, जिसके through, आपका flow in हो रहा है, right, chamber के अंदर या आपके basin के flow question tank के अंदर आ रहा है, तो इसके dimensions आपके 140 by 14.5, तो यह वाला cross sectional area आपने लेना है, 14 multiply by 140 करेंगे, तो यह area cross sectional area आ जाएगा, तो values पूट करने के बाद जब आप divide करेंगे, तो 1.82 feet per minute आपका velocity आएगा, horizontal velocity जो की greater than 1.5 feet per minute है, तो second condition भी satisfy कर रहा है, flocculation tank के दोनों parameters आ गई है, तो second step भी आपका done आ गए, step 1 cocculator, step 2 flocculation tank, अब step 3 आपका है sedimentation basin, अब जिस तरह हम cocculator में एक parameter find कर रहे थे, flocculation में हमने 2 parameters find के, sedimentation basin में हमने 4 parameters find कर रहे है, कौन कौन से, detention time आपका हो गया, horizontal velocity हो गया, wire loading ratio WLR अब अपनी आसानी के लिए इसको, abbreviation इसको WLR लिखने है, wire load ratio और 4 parameter हमने find करना, overflow rate ठीक हो गया, tank के उपर पानी बरने के बाद जो overflow होगा उसका rate हमने find करना, OFR, इन के conditions के हैं, जो सबसे पहले detention time है, it should be less than 4 hours, detention time आप 4 गंटे से कमाना चाहिए, horizontal velocity 0.6 feet per minute से कमाना चाहिए, आपका WCR जो है, wire loading ratio, should be greater than 20,000 GPD per feet, gallon, then it's something wrong is here, sorry हाँ it's right, gallon per day per feet, खीक हो गया, OFR आपका overflow rate जो होना चाहिए, greater than 800 GPD per feet square होना चाहिए, right, यह conditions है, इनको follow करना चाहिए, तो हम एक एक करके, पहले TW निकालेंगे, फिर V निकालेंगे, फिर WCR निकालेंगे, फिर OFCR निकालेंगे, और इनके answers को compare करेंगे, कि वो इन conditions को satisfy कर रही हैं या नहीं कर रही हैं, सबसे पहले हम TW से start करेंगे, TW का फार्मूल हम पिछले दो steps में use कर चुके हैं, V divided by Q, अब इसमें फिर वहीं बात है, कि V वाल्यूम जो है हम इसमें sedimentation tank का लेंगे, sedimentation tank का में direct volume नहीं गिवन है, dimensions हमें गिवन है, size of sedimentation tank, इन तीनों को हम multiply कर लेंगे, तो volume आ जाएगा, right, volume, multiply करने से आ जाएगा, का divide करेंगे, Q से Q हमें already given है, तो हमारे पास 179.62 minutes आ गए, minutes को जब hours में convert करेंगे, 2.99 hours, hours में क्यों convert करेंगे, क्योंकि TW कंडिशन है वो hours में है, हमारा almost 3 hours आते हैं, right, और यह 3 hours क्या है, less than 4 hours है, TW हमारा हमेशा आना चाहिए चार गंटों से कम तो हमारा कम ही आ रहा है, तो यह condition आपका first, okay हो गया, अब हम second condition पर आते हैं, जिसमें हम horizontal velocity नहीं कालेंगे, Q divided by ax, Q is the, आपका flow हो गया, और ax cross sectional area हो गया, ठीक हो गया, तो Q हमें 3710 given है, और cross sectional area आपके क्या होगा, 140 x 17, 140 x 17, ठीक हो गया, यह dimension आपके क्या है, यह cross sectional area आगया, तो इसे 1.82 feet per minute आगया, इसको हम, क्या कहते हैं, I think it's, it's wrong here, let me edit it, यह आपका answer, make it where and board, यह आपका answer आगया, 1.82 feet per minute, जो की 0.6 से बड़ा है, V should be greater than, यह condition हाना, यह भी correct होगा, अब तीसरा आपका है WCR निकालना है, wire loading ratio, wire loading ratio का formula है, Q divided by LW, Q आपका flow है, और LW आपका है length, अब इदर हमें, Q 40 mgd या फिर, fit cube per minute, 3710 है, ठीक होगा है, 40 mgd में, और LW आपका given है 1260, इंको हम put कर लेंगे formula में, Q की जगे पर हम लोगोंने, 4 को रोड लिख दिया, 4 को रोड क्यों लिखा, Q की value, minute per fit cube, में हमारे पास 3710 था, लेकिन हम लोगोंने 40 वाला क्यों लिखा, क्यों की आप value देख लेंगे, 1 to Q की value 40 mgd है, million gallon per day है, और जब इसको convert करते है, feet cube per minute, 3710 है, अब इस step में हम लोग यह वाला क्यों यूज कर रहे हैं, यह इसलिए यूज कर रहे हैं, क्योंकि हमारा जो condition है, इसमें unit, gallons per day per feet में है, right, इसलिए हम लोग, gallons वाला formula यूज कर लें, इदर क्या है, 40 million gallons per day है, इस million को जब आप convert करते हैं, 40 million, 4 crore, वहीं चीज हमने आपे लिए, 4 crore divided by length, हमें given है, 1260 feet, जब इसको divide करते हैं, तो 32,000 GPD per feet आता answer, तो यह क्या है, 20,000 से ज्यादा है, WCR जब आप cancer आएगा, 20,000 से ज्यादा होना चाहिए, तो यह condition भी satisfy हो गया, अब आखरी हमारा last है, OFR, overflow rate, should be greater than 800 GPD per feet square, तो, OFR का हमारा formula है, Q upon A, again, यह आपका given है Q, वहीं सेम 4 crore, divided by AX, अब इसमें cross sectional area जो आपका होगा, OFR में, OFR है क्या चीज? overflow rate है, right? overflow, जब इस tank में पानी overflow करेगा, तो उसका हमने rate निकल ला है, तो अब overflow जब कर रहा है तो, यह जो top surface है, जिसके उपर में cursor mouse चला रहा हूँ, यहां से overflow करेगा, right? तो overflow यहां से कर रहा है तो, इस surface का area लेना है, AX जब होगा, इस surface का area होगा, तो इसके dimensions 280 और 140 है, तो area के लिए 288 और 140 को मेंट apply कर लेंगे, इदर से आपका area आ जाएगा, Q आपका area भी आ जाएगा दोनों को जब divide करेंगे, क्योंकि formula Q upon AX है, तो हमारा पसा answer, 1020 GPD feet square, right? 1020 GPD per feet square आ गया है, जो कि 800 से बड़ा है, तो यह condition भी आपका satisfy हो गया, तो sedimentation basing के सारे condition satisfy हो गया है, ठीक हो गया, तो हम इसमें कह सकते हैं कि, यह जो हमारे standards, water work के standards हैं, उनको, यह जो हमें, size is given है, units के, वो सारे follow कर रहे हैं, right? So it's done here, जो हमें चीज़े पूछी कई थी problem में, वो सारे solve हो गई हैं, आजके साब लोगं को समझ आ गया होगा, तो इसमें अगर फिर भी कोई questions वगरा हैं, तो आप लोग comments में मुझे पूछ लें, या फिर जो मेरे students हैं, वो मुझे group में message करके पूछ सकते हैं, So I think we should end the lecture here, so lecture number 9, next lecture में हम लोग इंचा दो फिर मिलिंगे, next topic के साथ, so till then good bye, take care, see you next time.